Hello students, welcome back to my channel. Myself Deepali Shah and you are watching Deepali ma'am science classes. तो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को combustion and flame का ही एक दूसरा पार्ट बताने वाली हूँ, जिसमें fire extinguisher के बारे में बताऊंगी और साथ में ये भी बताऊंगी कि कौन-कौन सी चीज़ों का होना नेसेसरी है या fire extinguisher जो है वो कौ-, क्या कौन सा, अ, सब्सटेंस होता है जिससे जो कहीं पे भी अगर आग लगती है तो वो बुझ जाती है। ठीक है, तो हम लोगों ने जैसे, जैसे मैंने आप लोगों को लास्ट डे जो है वो combustion में बताया था कि किन किन चीज़ों का होना नेसेसरी होता है जब कहीं पे आग लगती है, तो यह आग जलाने के लिए किन चीज़ों का होना नेसेसरी है, कौन से कंडीशंस का होना ज़रूरी है। ठीक है, तो जिसने मेरी वो वीडियो नहीं देखी, आप लोग मेरी वो फर्स्ट वीडियो देख सकते हो, उसमें आपको सारा क्लियर हो जाएगा कि combustion के लिए कौन-कौन से कंडीशन का होना ज़रूरी है। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का जो हमारा आज का टॉपिक है वो क्या है, fire extinguisher. Extinguisher, ठीक है, fire extinguisher. सबसे पहले ये देखो कि कहीं पे भी अगर फायर कैच करती है, कहीं पे भी आग लग जाती है तो क्या होता है, उसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर वो कंट्रोल नहीं होता है तो वो बहुत ही ख़तरनाक रूप ले लेती है, है ना, बहुत ही डेंजरस हो जाता है, डिज़ास्टरस हो जाता है वो। क्योंकि इससे मतलब कि अगर मान लो कि कहीं पे अगर आग लगती है और उसको वहाँ पे नहीं बुझाया जाता है तो वो आग जो होती है वो स्प्रेड होती, होती जाती है और वो आग स्प्रेड होते होते वो एक भयानक रूप ले लेती है। तो इसलिए उस चीज़ को कंट्रोल करना क्या होता है, बहुत ही ज़रूरी होता है। ठीक है, तो उस चीज़ के लिए ही fire extinguishers जो होते हैं वो यूज़ होते हैं, फायर को एक्सटिंग्विश करने के लिए, उसको फायर को, आग को रोकने के लिए, ठीक है, आग बुझाने के लिए fire extinguishers जो होते हैं वो यूज़ होते हैं। ठीक है, अब देखो कि हम किस तरह से एक्सटिंग्विश कर सकते हैं, किस तरह से हम उसको रोक सकते हैं आग को फैलने से, या अगर आग लग जाती है हम उसको किस तरह से रोकथाम कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं। देखो यहाँ पे थ्री कंडीशंस आपको जो मैंने बताए थे combustion के लिए, कौन-कौन सी चीज़ें बताई थी। फर्स्ट थिंग आपको बताया था मैंने combustible substance, right. Second thing मैंने आपको क्या बताई थी, एयर सपोर्टर। थर्ड थिंग क्या है इसकी, इग्निशन टेम्परेचर। ठीक है ना। तो अगर मान लो कि इन तीनों में से किसी भी एक चीज़ को, इन तीनों चीज़ों का होना ही ज़रूरी है, अगर इसमें से कोई भी अगर एक भी कंडीशन अगर नहीं होती है तो वहाँ पे आग नहीं लग सकती। It means क्या है कि अगर इन तीनों में से अगर हम किसी भी एक चीज़ को हटाते हैं तो वहाँ से आग बुझ जाएगी। ठीक है, तो हम लोग देखो कंबस्टिबल सब्सटेंस से स्टार्ट करते हैं। जैसे अगर मान लो कहीं पे आग लगती है, ठीक है, तो जो चीज़ जल जाती है, जो भी अब जलने वाली चीज़ मीन्स क्या है, जो कंबस्टिबल सब्सटेंस है, तो कंबस्टिबल सब्सटेंस में जो भी चीज़ जल जाती है उसको तो वो जल गई तो अब क्या उसको कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अगर मान लो और आगे और भी कंबस्टिबल सब्सटेंसेस होंगे और अगर हम उनको हटा देते हैं वहाँ से तो क्या होता है कि वो आग स्प्रेड होने से बच जाएगी, क्योंकि कंबस्टिबल अगर सब्सटेंस ही नहीं होगा तो क्या जलेगी, है ना। तो इसलिए जो भी चीज़ अगर बची हुई होती है, जो चीज़ नहीं जली हुई होती उस चीज़ को अगर हम हटा देते हैं तो वो आग जो है वो स्प्रेड होने से रुक जाएगी, वो वहीं पे बुझ जाएगी, वो आगे स्प्रेड नहीं होगी, ठीक है। सेकंड थिंग क्या है, एयर सपोर्टर। यहाँ पे एयर सपोर्टर क्या है, ऑक्सीजन, है ना। तो यहाँ पे सपोर्टर जो है वो क्या है, ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि ऑक्सीजन का होना, वो एयर में क्या है, ऑक्सीजन, और वही चीज़ नेसेसरी होती है combustion के लिए, ठीक है। combustion के लिए ऑक्सीजन का होना बहुत ज़रूरी है, अगर ऑक्सीजन नहीं होगा तो combustion is not possible, right. तो यहाँ पे अगर मान लो कि ऑक्सीजन को उसका जो ऑक्सीजन जो है उसको अगर कट ऑफ कर दिया जाए, उसके सप्लाई को अगर रोक दिया जाए तो क्या होगा, आग जो है वो ऑटोमेटिकली बुझ जाएगी, क्योंकि अगर ऑक्सीजन नहीं होगा तो बर्न नहीं होगी, ठीक है ना। तो इसलिए अगर उसको अगर हम ऑक्सीजन के सप्लाई को रोक देते हैं तो वहीं पे आग बुझ जाएगी, है ना। और दूसरी चीज़ क्या होती है कि जैसे कि अगर कहीं ऐसी चीज़ें जहाँ पे आग लग गई है तो वहाँ पे क्या करते हैं, पानी डालते हैं। पानी डालने से भी क्या होता है कि उसका इग्निशन टेम्परेचर जो होता है, जैसे वो, अ, टेम्परे-, इग्निशन टेम्परेचर को उसको क्या कर देगा, वो लो कर देगा उस सब्सटेंस का, ठीक है। उस सब्सटेंस का इग्निशन टेम्परेचर वो लो कर देगा। कैसे करेगा, क्योंकि पानी डालने से वहाँ पे इवेपोरेशन होने लगता है, वाटर वेपर्स फॉर्म करने लगते हैं, और वो वाटर वेपर्स बनने के कारण क्या होता है कि वो आ, वो आग जो लगी हुई होती है वो अपने आप बुझ जाती है। लेकिन हर एक जगह पे हम वाटर को नहीं डाल सकते। जैसे कि मान लो कि ये पे अगर आ ऑयल, जहाँ पे जैसे पेट्रोल हो गया, केरोसिन हो गया, तो ऑयल में अगर आग लग जाती है तो वहाँ पे अगर हम पानी डालते हैं तो क्या होता है कि ऑयल जो है वो वाटर से हल्का होता है, वो लाइट वेट का होता है, है ना, जिस कारण से पानी नीचे रह जाएगा और ऑयल ऊपर की ओर आ जाएगा और वो आग नहीं बुझेगी, क्योंकि ऑयल जो कंबस्टिबल सब्सटेंस है वो तो डायरेक्ट ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ रहा है, है ना। तो इसीलिए वो क्या होगा, वो जलेगी, कंटिन्यूअसली वो जलती रहेगी, और वहाँ पे वाटर का कोई काम नहीं होगा क्योंकि वो आग को बुझा ही नहीं सकती, है ना। तो वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, कुछ दूसरे fire extinguisher को यूज़ किया जाता है आग को बुझाने के लिए। ऐसे ही जैसे मान लो कि इलेक्ट्रिसिटी की वजह से अगर कहीं आग लगती है तो उस आग को बुझाने के लिए भी क्या किया जाता है, वाटर को यूज़ नहीं किया जाता, है ना, क्योंकि वाटर जो है वो एक गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है। तो जो भी उस आग को बुझाने के लिए जो लोग जाता है, अगर मान लो वाटर को यूज़ करता है तो उस वाटर के कारण क्या हो सकता है, उसको इलेक्ट्रिकल शॉक लग सकता है, उसकी जान खतरे में आ सकती है। That's why electrically अगर कहीं पे आग लगती है तो वहाँ पे भी वाटर को यूज़ नहीं किया जाता है, राइट। जहाँ पे वाटर है, सॉरी, जहाँ पे आ, आ, ऑयल हो गया, मीन्स की जो फ्यूल है, जो ऑयल, पेट्रोलियम, केरोसिन, ये सारी चीज़ें हो गई। साथ में जो इलेक्ट्रिसिटी के कारण जो आग लगती है वहाँ पे वाटर यूज़ नहीं किया जाता, रिमेंबर that. Okay, देखो नेक्स्ट क्या है हमारा कि हम जो इन सारी चीज़ों में से किसी एक चीज़ को अगर हटा देते तो वहाँ से आग बुझ जाएगी, है ना। तो यहाँ पे और एक चीज़ कि जैसे मान लो कि अगर किसी भी पर्सन को अगर आग लग जाती है तो उस पर्सन को आग लग जाती है तो हम उस आग को बुझाने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें उसे एट अ टाइम ब्लैंकेट से रैप कर देना चाहिए, ब्लैंकेट से उसको मोड़ देना चाहिए, उनको ढक देना चाहिए, है ना। ब्लैंकेट से ढकने से क्या होता है कि एयर सप्लाई जो होता है वो वहीं पर स्टॉप हो जाता है, वहीं कट ऑफ हो जाता है। तो अगर एयर सप्लाई नहीं होगा तो क्या होगा, वो अपने आप आग जो है वो बुझ जाएगी, ठीक है। इसीलिए ब्लैंकेट्स जो है उसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखो fire extinguisher में एक्चुअली में होता क्या है, जो fire extinguishers होते हैं वो क्या होते हैं। fire extinguisher में क्या होता है कि उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स रखे जाते हैं जिससे क्या होता है कि जब वो केमिकल आपस में रिएक्ट करते हैं तो रिएक्शन के साथ किस चीज़ का फॉर्मेशन करेंगे, वो कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन करेंगे, ठीक है। fire extinguisher में कुछ ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जिससे क्या होता है कि उस <clears throat> उसमें दो या दो तरह के इस तरह के सब्सटेंसेस होते हैं जिससे क्या होता है, जैसे हम उस fire extinguisher को उस मान लो कि जैसे एक कंटेनर होता है, उस कंटेनर को जैसे हम ओपन करते हैं ना तो उससे क्या होता है कि वो उसके अंदर में जो भी केमिकल्स होते हैं वो आपस में रिएक्ट करते हैं और रिएक्शन के साथ ही किस चीज़ का फॉर्मेशन करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का। और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो फायर को जलने में किसी भी तरह से हेल्पफुल नहीं है, वो आग को जलने नहीं देती, वो उसको क्या कर देगी, बुझा देगी। तो इसीलिए वहाँ पे इस तरह के केमिकल्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। और <clears throat> ऐसे केमिकल्स में मैं आपको कुछ एग्जांपल बताऊंगी, जैसे मान लो सोडियम बाइकार्बोनेट है, ठीक है, जो fire extinguisher होता है उसमें सोडियम बाइकार्बोनेट है N A H C O three, और ये किसके साथ रिएक्ट करेगा, S two S O four, means कि सल्फ्यूरिक एसिड। इसको सल्फ्यूरिक एसिड है जिसको क्या कहा जाता है, इसको एक तरह का सोडा एसिड टाइप extinguisher भी कहा जाता है, soda acid type extinguisher, soda acid type extinguisher. इसमें क्या होता है देखो कि जैसे मान लो कि ये एक कंटेनर है, ठीक है, मैं एक रफली आपके लिए बना रही हूँ। इस कंटेनर में यहाँ पे क्या है, एक बॉटल होता है, ठीक है, ये एक बॉटल है। अब इसी में ही क्या होता है, एक नॉब बना हुआ होता है, ठीक है, ये एक नॉब बना हुआ होता है। मैं आपको रफली बस बता रही हूँ। एक इस नॉब में यह एक नॉब होता है और ये नॉब को जैसे ही घुमाया जाता है, जैसे कहीं आग लगती है तो इस नॉब को जैसे ही हटाया जाता है तो ये बॉटल जो होता है, ये इस बॉटल में मान लो कि यहाँ पे क्या है, एसिड है, मीन्स कि S two S O four है, ठीक है। नहीं, एक मिनट रुक जाओ, एक मिनट, वेट वेट वेट। ये है सोडा सोडियम बाइकार्बोनेट और इसमें होता है सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। जैसे ही इस नोज़ल को या मान लो कि इस नॉब को हटाया जाता है, वैसे ही ये क्या होता है, ब्रेक हो जाता है। ये S two S O four means कि ये सोड एसिड वाला बॉटल जो है ये टूट जाता है और टूटने के साथ ही क्या होता है, ये दोनों आपस में रिएक्ट कर जाते हैं। देख रहे हो ना, ये एक सोडा एसिड टाइप extinguisher है जिसमें आप क्या देख रहे हो, S two S O four जो कि एसिड है और ये क्या है, एक सॉल्ट है, N A H C O three, ठीक है। जब ये आपस में मीन्स कि पहले तो ये देखो कि प्रोसेस में होता क्या है, जब इसको हटाया जाता है इस नॉब को, उस नॉब को हटाने से ही यहाँ पे पूरा, इस नॉब को हटाने से ही क्या होता है कि ये बॉटल जो होता है ये टूट जाता है। टूटने के साथ ही क्या होगा कि ये, ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं, ठीक है। S two S O four and N A H C O three, ये क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट है और ये क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है। जब ये आपस में रिएक्ट करते हैं तो उस रिएक्शन के कारण किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, sodium sulphate plus water plus carbon dioxide, ठीक है। तो यहाँ पे ये carbon dioxide, water and sodium sulphate, इन तीन ही तीनों चीज़ों का फॉर्मेशन होता है, जिसमें ये कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म कर रहा है, जिसके, जिससे क्या होगा कि उसके ऊपर एक लेयर बन जाएगी जो ऑक्सीजन को आने नहीं देगी कांटेक्ट में, जिससे वो क्या होगी कि आग जो है वो बुझ जाएगी। कभी-कभी क्या होता है कि फोम्स जो फोम भी यूज़ किए जाते हैं, जिससे वो क्या होता है कि एयर सप्लाई जो होती है वो रुक जाती है, तो वहाँ पे भी कहीं कहीं भी जगह पे ऐसे फोम वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ होते हैं। फिर दूसरे fire extinguisher जो कुछ केमिकल्स होते हैं उनको भी यूज़ किया जाता है, जिससे कि आग जो होती है वो बुझ जाती है, ठीक है। तो आए तो ये वाला fire extinguisher का टॉपिक जो वो यहीं तक। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा ये मुझे ज़रूर बताना, और साथ में आप लोग वो पुरानी वाली वीडियो देख लेना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी combustion and flame के बारे में। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो आपका flame का रहेगा, उस वीडियो के लिए आप लोग वेट करो, तब तक आप ये वीडियो देखो एंड एंजॉय करो। एंड कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताना, और साथ में लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, bye bye.